सभी खाटू श्याम जी के भक्तों का आज के हमारे इस नए वीडियो में स्वागत है। आज हम आपको यात्रा करवाने वाले हैं हारे के सहारे खाटू श्याम जी के धाम की। खाटू श्याम जी का ये प्रसिद्ध मंदिर राजस्थान राज्य के सीकर जिले में खाटू गांव में स्थित है। श्याम बाबा को भगवान श्री कृष्ण के कलयुगी अवतार के रूप में माना जाता है। अगर आप भी हारे के सहारे खाटू श्याम जी के दर्शन करने के लिए व्याकुल हो रहे हैं और आप खाटू श्याम जी के दर्शन करने के लिए जाना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जय श्री खाटू श्याम ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए हमारी इस यात्रा को शुरू करते हैं। इस यात्रा में हम आपको बताएंगे कि आप खाटू श्याम जी के धाम कैसे पहुंच सकते हैं, इस यात्रा में आपको कितना खर्च होगा और भगवान श्री खाटू श्याम जी के धाम में जो मेला लगता है वो मेला इस साल कब लगने वाला है, ये भी आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं भगवान श्री खाटू श्याम जी का नारा लगाते हुए और बढ़ते हैं हमारी इस यात्रा में। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आप खाटू श्याम जी के धाम कैसे पहुंच सकते हैं। खाटू धाम के नज़दीकी रेलवे स्टेशन जो आया हुआ है उस रेलवे स्टेशन का नाम है रिंगस रेलवे स्टेशन। इस रेलवे स्टेशन से खाटू श्याम जी के धाम की दूरी 18 किलोमीटर होती है। रिंगस के लिए बाहरी राज्यों से बहुत ही कम ट्रेनें चलती है। यहाँ पे सिर्फ मुंबई, इंदौर और दिल्ली से आपको रिंगस के लिए सीधी ट्रेन मिलेगी। अगर आपको आपके शहर से रिंगस जाने के लिए सीधी ट्रेन नहीं मिल रही है तो आपको सबसे पहले जयपुर पहुंचना होगा। जयपुर के लिए सभी प्रमुख शहरों से ट्रेनें चलती है। जयपुर से खाटू श्याम जी की दूरी तकरीबन 80 किलोमीटर होती है। तो अभी हम यहाँ पे जयपुर पहुँच चुके हैं। जयपुर पहुँचने के बाद सबसे पहले हमें जाना है यहाँ के बस स्टैंड पे, जो सिंधी कैंप बस स्टैंड के नाम से जाना जाता है। यहीं से हमें खाटू श्याम जी के मंदिर तक पहुंचने के लिए बस मिलेगी। तो अगर आपको बस के माध्यम से नहीं जाना है तो आप यहाँ पे ट्रेन के माध्यम से भी जा सकते हैं जयपुर पहुँचने के बाद। जयपुर से आपको रिंगस के लिए सीधी ट्रेन भी मिल जाएगी। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको कौन से माध्यम से खाटू श्याम जी के धाम पहुँचना है। हम यहाँ पे बस के माध्यम से खाटू श्याम जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम अपनी बस में बैठ जाते हैं और यहीं से हम चलते हैं खाटू श्याम जी के धाम की तरफ। अब आप खाटू श्याम पहुंचने के बाद कहाँ रुकेंगे, सबसे पहले ये बात हम कर लेते हैं। खाटू श्याम जी के धाम में रात रुकने के लिए आपको मंदिर के पास ही काफ़ी सारी धर्मशालाएं उपलब्ध है, जहाँ पे आपको बहुत कम किरायों में रूम मिल जाते हैं। इन धर्मशालाओं में नॉन एसी कमरों का किराया 300 से 400 रुपये होता है और एसी कमरों का किराया 600 से 700 रुपये होता है। यहाँ पे काफ़ी सारी प्राइवेट होटल भी बनी हुई है, जहाँ पे आपको कम से कम 500 रुपये में नॉन एसी कमरे मिल जाते हैं। और अगर आपको यहाँ पे एसी रूम चाहिए होते हैं तो आपको एसी कमरों के किराए तकरीबन 800 से 900 रुपये तक लग जाते हैं। तो आप पे ये डिपेंड करता है कि आप कहाँ रुकना चाहते हैं, आपको अगर धर्मशाला में रुकना है तो धर्मशाला में रुक सकते हैं और अगर होटल में रुकना है तो होटल में भी रुक सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी सुविधाएं उपलब्ध हो जाती है। अब यहाँ से हमारी खाटू श्याम जी की यात्रा शुरू हो जाती है। तो यात्रा शुरू करने से पहले हर कोई खाटू श्याम जी बाबा का नारा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लगा दीजिए। और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। अब यहाँ पे हम रिंगस रेलवे स्टेशन पर उतर चुके हैं। रिंगस रेलवे स्टेशन से उतरने के बाद आपको दो किलोमीटर दूरी पर रिंगस में आपको श्याम जी बाबा का एक मंदिर है जहाँ पे हमें जाना है। यहाँ पे श्याम जी बाबा के धड़ के रूप में पूजा की जाती है और खाटू में बाबा के सिर की पूजा की जाती है। यहाँ की मान्यता के अनुसार कहा ऐसा जाता है कि खाटू श्याम जी के दर्शन करने से पहले रिंगस में आके बाबा के इस मंदिर के दर्शन करने के बाद ही आप खाटू श्याम जी के दर्शन कीजिए, तभी आपकी यात्रा सफल मानी जाती है। इसीलिए सबसे पहले हम रिंगस में बाबा के दर्शन करेंगे, उसके बाद यहाँ से हम खाटू के लिए निकलेंगे। तो चलिए सब बाबा के दर्शन कर लेते हैं, आप भी कर लीजिए। यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर मैं बाबा के दर्शन आपको लाइव करवा रहा हूँ और बाबा का मन ही मन नाम जपते रहिए। रिंगस रेलवे स्टेशन के पास ही आपको खाटू जाने के लिए राजस्थान सरकार की जो बसें चलती है और प्राइवेट जीपें चलती है वो आपको खड़ी हुई मिल जाती है। रिंगस से खाटू गांव की दूरी तकरीबन 18 किलोमीटर होती है। आपको यहाँ पे अगर बस के माध्यम से जाना है तो बस के टिकट का जो किराया रहता है वो बीस रुपये रहता है और अगर आप जीप के माध्यम से जाना चाहते हैं तो जो जीप का किराया रहता है वो तकरीबन तीस से चालीस रुपये रहता है। यहाँ पे अब हम रिंगस से खाटू श्याम जी बस स्टैंड तक पहुँच चुके हैं। बस से उतरते वक्त हम दिल से बाबा का नारा लगाते हुए उतरेंगे कि हारे के सहारे खाटू श्याम जी की जय। बस स्टैंड से मंदिर की दूरी तकरीबन एक से डेढ़ किलोमीटर होती है। अगर आप चाहे तो यहाँ से चल के भी जा सकते हैं और अगर आपको चल के नहीं जाना है, ऑटो के माध्यम से जाना है तो बस स्टैंड के बाहर आपको बहुत सारे ई रिक्शा वाले मिल जाते हैं जो आपको मंदिर तक छोड़ने का दस रुपये किराया लेते हैं। तो आप ऑटो के माध्यम से यहाँ से खाटू श्याम जी मंदिर की तरफ बढ़ सकते हैं। ऑटो वाला आपको मंदिर से थोड़ा दूरी पे उतार देगा। आगे काफ़ी सारी भीड़ होती है, इसलिए ऑटो वाले मंदिर तक नहीं जाते हैं। तो आपको उनके साथ किसी भी तरह की कोई बहसबाजी नहीं करनी है और ऑटो से उतर जाना है। धीरे धीरे भीड़ भाड़ से होते हुए मार्केट से हम सीधा आ चुके हैं खाटू श्याम बाबा के मंदिर के दरबार तक। लेकिन यहाँ पे भक्तों आपको बाबा के दर्शन करने पहले नहीं जाना है। मंदिर के पास में श्याम कुंड बना हुआ है जहाँ पे सबसे पहले जाने की मान्यता है और इस कुंड में स्नान करने के बाद आप बाबा के दर्शन करने के लिए जा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले श्याम कुंड की तरफ चलते हैं। यहाँ पे पुरुषों के लिए अलग कुंड और महिलाओं के लिए अलग कुंड की व्यवस्था है। इस कुंड से ही खाटू श्याम बाबा खाटू में प्रकट हुए थे।
ऐसा यहाँ के लोगों का कहना है। तो इस कुंड में स्नान करने के बाद आपको ऐसी अनुभूति होगी कि आप सारे पाप दोष से मुक्त हो चुके हैं। इस कुंड की महिमा देश विदेश में फैली हुई है और कहते हैं कि जो भी व्यक्ति इस कुंड में स्नान कर लेता है वो हर एक पाप दोष दुख से मुक्त हो जाता है। तो आप भी इस कुंड में स्नान कर लीजिए और स्नान करने के बाद कुंड से बाहर आ जाइए। कुंड के बाहर जैसे आएंगे तो आपको इस कुंड के पास दो मंदिर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे पहला मंदिर है वो है हनुमान जी का। तो आपको सबसे पहले हनुमान जी के मंदिर के दर्शन कर लेने हैं। उसके बाद यहाँ पे गायत्री माता का एक मंदिर बना हुआ है जिसके भी आपको दर्शन कर लेने हैं। तो यहाँ पे हम माता के दर्शन करने के बाद वापस यहाँ से हम चलेंगे खाटू श्याम जी के मंदिर की तरफ। अब हम यहाँ पे मंदिर तक वापस आ गए हैं। अब यहाँ से हम खाटू श्याम जी के दर्शन करने के लिए लाइन में लग जाएंगे। तो यहाँ पे हमें भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिल रही है। तो चलिए हम इनके साथ शामिल हो जाते हैं और खाटू श्याम जी का नारा लगाते हुए इस लाइन में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे प्रत्येक एकादशी और रविवार के दिन आपको भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिलेगी। यहाँ पे लाइन में लगते वक्त आपको धक्का मुक्की भी हो सकती है, लेकिन आपको यहाँ पे अपने गुस्से के ऊपर नियंत्रण रखना है और खाटू श्याम जी का नारा लगाते हुए मनी मन उनका जाप करते हुए लाइन में धीरे धीरे आगे बढ़ना है। तो हम यहाँ पे धीरे धीरे खाटू श्याम जी के दर्शन करने के लिए लाइन में लग गए हैं और आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पे हम जब तक खाटू श्याम जी के दर्शन करने के लिए उनके मंदिर के
लाइन में खड़े हैं तब तक मैं आपको श्याम बाबा की एक पौराणिक कहानी है जो आपको यहाँ पे मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। श्याम बाबा की यह कहानी महाभारत से जुड़ी हुई है। श्याम बाबा भीम के पुत्र घटोत्कच के बेटे थे और उनका नाम बर्बरिक था। बर्बरिक को भगवान शिव द्वारा एक वरदान प्राप्त हुआ था। वरदान स्वरूप उनको तीन दिव्य बाण प्राप्त हुए थे। ये बाण कोई सामान्य बाण नहीं थे। इस बाण से किसी लक्ष्य के ऊपर निशाना साध दिया जाए तो वो उस निशाने को साधने के बाद वापस लौट आते थे। यहाँ पे बर्बरिक अपने माँ के पास जाके महाभारत के युद्ध में शामिल होने की अनुमति मांगते हैं। महाभारत के युद्ध में कौरव हार रहे थे और यहाँ पे बर्बरिक की माता उनको बोलती है कि बेटा तुम जा सकते हो, लेकिन तुम्हें यहाँ पे जो हार रहा होगा उसके सहयोग में तुम्हें यहाँ पे हिस्सा लेना होगा इस युद्ध में। बर्बरिक इस बात को सुनते हुए हाँ बोल के यहाँ से महाभारत के युद्ध के मैदान की तरफ बढ़ पड़ते हैं। तभी भगवान श्री कृष्ण को इस बात का पता चल जाता है और भगवान श्री कृष्ण जानते थे कि यहाँ पे अगर बर्बरिक इस मैदान में आ गए और इस युद्ध में शामिल हुए तो यहाँ पे पांडव हार जाएंगे और कौरव जीत जाएंगे। भगवान श्री कृष्ण यहाँ पे ब्राह्मण का रूप लेके बर्बरिक के रास्ते में आ जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि बेटा कहाँ जा रहे हो? तो बर्बरिक बताते हैं कि मैं महाभारत के युद्ध में शामिल होने के लिए जा रहा हूँ। तो यहाँ पे ब्राह्मण पूछते हैं कि तुम्हारे गुरु कौन है? तो यहाँ पे बर्बरिक अपने गुरु बताते हैं कि मेरे गुरु भगवान श्री कृष्ण है, मैं उनको ही अपना गुरु मानता हूँ। तो अभी ब्राह्मण के वेश में से भगवान श्री कृष्ण अपना असली रूप दिखाते हैं और यहाँ पे बर्बरिक उनसे आशीर्वाद लेते हैं, उनको हाथ जोड़ते हैं। और यहाँ पे भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं कि अपने गुरु को कोई गुरु दक्षिणा नहीं दोगे? तो बर्बरिक बोलते हैं कि आपको क्या दक्षिणा में चाहिए बताइए, मैं आपको ज़रूर दूंगा।
तो भगवान श्री कृष्ण उनसे अपना शीश दान में मांग लेते हैं। यहाँ पे बर्बरीक बिना कुछ सोचे समझे अपना शीश दान में दे देते हैं। भगवान श्री कृष्ण इनके इस बलिदान से प्रसन्न होके उनको अपना श्याम नाम दे देते हैं और उनसे बोलते हैं कि आज से कलयुग आएगा, कलयुग में तुम मेरे नाम से पहचाने जाओगे और खाटू गांव में तुम्हारी पूजा अर्चना होगी। तुम्हारे दरबार पे कोई भी दुखी दी या हारा हुआ व्यक्ति आएगा, उसकी तुम सहायता करोगे और तुम हारे के सहारे बनोगे। तभी तो कहा जाता है कि हारे के सहारे खाटू श्याम हमारे। तो ये थी यहाँ की कुछ मान्यता अनुसार कहानी, पूरी विस्तार से मैंने आपको यहाँ पे बता दी है। अब यहाँ पे दो से तीन घंटे लाइन में खड़े रहने के बाद अब हम श्याम बाबा के मंदिर के गर्भगृह के अंदर प्रवेश कर चुके हैं। यहाँ पे अब बस कुछ ही क्षणों में हमें बाबा के दर्शन होने वाले हैं। हम यहाँ पे स्वयं श्याम बाबा के दर्शन करेंगे अपनी आंखों से। धीरे धीरे करते हुए हमारा नंबर आ जाता है और यहाँ पे बाबा स्वयं हमारे सामने विराजमान है और हम बाबा के सामने दोनों हाथ जोड़ के उनके नाम को जपते हुए उनकी तरफ देखते हैं। यहाँ पे आपको अपने सारे मन की मनोकामनाएं रख देनी है बाबा के सामने। श्याम बाबा का यह मंदिर का जो नज़ारा है वो काफ़ी ही ज़्यादा खूबसूरत है। यहाँ पे भगवान स्वयं खाटू श्याम हमारे सामने विराजमान है। यहाँ पे बाबा का श्रृंगार बहुत ही प्यारा और बाकी मंदिरों से अलग तरीके से किया हुआ आपको नजर आएगा। यहाँ पे बाबा की सिर्फ धड़ की पूजा होती है। यहाँ पे बाबा का पूरा मंदिर फूलों से सुशोभित किया हुआ है। आप यहाँ पे बाबा के इस रूप को अपने हृदय में सदा के लिए बसा लीजिए और धीरे-धीरे करते हुए मंदिर से बाहर आ जाइए। आपको यहाँ पे भीड़-भाड़ ज़्यादा होने की वजह से मुश्किल से पंद्रह से बीस सेकंड का टाइम मिलेगा बाबा के दर्शन करने के लिए। और फिर मंदिर से धीरे धीरे लाइन से होते हुए बाहर की तरफ आ जाइए। यहाँ पे हमने बाबा के बहुत ही प्यारे से दर्शन कर लिए। हमारी यात्रा यहाँ पे सफल हो गई। खाटू श्याम जी के हमने स्वयं आके यहाँ पे दर्शन कर लिए। अब यहाँ से हम धीरे धीरे करते हुए बाहर आ गए हैं। अब यहाँ पे मंदिर के पास ही में श्याम बगीचा बना हुआ है, जहाँ पे हमें जाना है। इस बगीचे में बाबा के एक भक्त की यहाँ पे समाधि स्थान बना हुआ है। इनके हमें दर्शन करने हैं। ये भक्त यहाँ से बाबा के पूजा के लिए इस बगीचे से फूल तोड़ के जाते थे और उनके मंदिर के अंदर उनका श्रृंगार करते थे। इस बगीचे के अंदर थोड़ी देर टाइम बिताने के बाद वापस आप इस बगीचे से बाहर आ जाइए।
तो हमारी ये खाटू श्याम जी की यात्रा बस यहीं तक थी। हमारी यात्रा काफ़ी ज़्यादा मंगलमय रही, सफल रही। अगर हमारी ये यात्रा प्लान वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में आपका जो मन करे, दिल करे वो लिखिए। और हमारे इस वीडियो में अगर आपको किसी तरह की कोई गलती नजर आई है तो उसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं। अब भक्तों हम बात करते हैं कि इस यात्रा में हमें कितने दिनों का वक्त लगता है। अगर आप दूसरे राज्य से आ रहे हैं तो आपको आने जाने के दिन अलग से जोड़ने होंगे। खाटू श्याम पहुँचने के बाद आपको एक दिन पर्याप्त है पूरी खाटू श्याम की यात्रा के लिए। इस यात्रा में आपको कितना खर्च होगा चलिए इसके बारे में बता देते हैं।
आपके शहर से khatu shyam पहुंचने तक का जो खर्च होगा, आने जाने का जो रास्ते में खर्च करते हैं वो आप अलग से जोड़ लीजिएगा। khatu shyam पहुंचने के बाद आपको 1500 से 2000 रुपये का खर्च आता है। इसमें आपका रहना, खाना पीना सब आ जाता है। तो आपको इस यात्रा में बस 1500 से 2000 का खर्च आएगा।
khatu Shyam ji के दरबार में हर साल मेला भी लगता है और इस मेले में श्याम जी के भक्त दूर दूर से आते हैं। इस साल khatu Shyam ji का ये मेला फाल्गुन महीने की शुक्ला पक्ष को लगने वाला है, जो 12 मार्च से शुरू होगा और 21 मार्च तक चलेगा। ये मेला तकरीबन 10 दिन का रहेगा। अगर आप भी इस मेले में शामिल होना चाहते हैं तो इस मेले में शामिल हो सकते हैं।